Hello students, welcome to channel sabkuchknow। आज आप लोग पढ़ेंगे कक्षा सात गणित का अभ्यास फाइव का जे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने फाइव का आई पूरा कंप्लीट देखा था। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और कुछ लोगों के देखिए बुक में आप लोगों में फाइव का ये के दिया होगा ये चैप्टर, तो आप लोग फाइव का के देखेंगे और बाकी लोगों में फाइव का जे दिया होगा ये लास्ट चैप्टर। तो इसमें देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, यदि किसी त्रिभुज एबीसी की भुजाओं में चार, चार और पाँच का अनुपात हो तो उनके समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका आधार छः सेमी हो। तो सबसे पहले देखिए कह रहा है एक त्रिभुज एबीसी की भुजाओं में चार, चार और पाँच का अनुपात है। तो पहले हम लोग ये वाला त्रिभुज बनाएंगे और फिर इसी के समरूप एक और त्रिभुज बनाएंगे जिसका आधार छः सेमी होगा। तो ये चार, चार और पाँच वाला जब त्रिभुज बनाएंगे तो कोई भी भुजा इसमें से पहले खींच सकते हैं। मान लीजिए सबसे पहले हम लोग चार सेमी दिया है तो चार सेमी का खींच रहे हैं। ये ए बी मान लीजिए हमने खींच लिया चार सेमी का। इसके बाद देखिए फिर से चार सेमी का आ रहा है, तो यहाँ हम लोग रख के चार सेमी का कैसे खींचेंगे। अब प्रकार में हम लोग चार सेमी का दूरी लेंगे और यहाँ बी पर रख के और एक चाप काट लेंगे ऐसे। फिर देखिए तो हमने चार सेमी का ये खींचा और बी पर से फिर से चार सेमी का ये चाप लगाया दूरी लेके प्रकार से। और फिर हम लोग क्या करेंगे, अब पाँच सेमी का, अब प्रकार में दूरी पाँच सेमी का लेंगे, चार का हो गया, फिर से चार का पाँच का लेंगे और ए पर रख के इसी चाप को काट देंगे ऐसे। तो ए बी हमने लिख लिया है, ये जहां कटा है यहाँ का नाम सी लिखेंगे और सी को ए और बी से स्केल की सहायता से ही मिला देंगे। तो देखिए ये चार सेमी और ये भी चार सेमी और ये पाँच सेमी का हमने त्रिभुज बनाया, त्रिभुज ए बी सी। तो यही पहले कह रहा था कि त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं में चार, चार और पाँच का अनुपात हो, तो हमने बना लिया है। अब कह रहा है तो उनके समरूप एक और त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका आधार छह सेमी हो। अब इसी के समरूप एक और त्रिभुज बनाना है जिसका आधार मीन्स ये नीचे का, नीचे वाले भुजा को आधार कहते हैं। तो ये आधार उसका होना चाहिए कितना, छह सेमी, लेकिन इस त्रिभुज के समरूप भी होना चाहिए। तो कैसे खींचेंगे देखिए, सबसे पहले जब आधार छह सेमी कर रहा है तो हम लोग स्केल से नाप के यहाँ पर एक और त्रिभुज बनाना हमको, तो 6 सेमी का एक रेखा खींच लेंगे। अब इसका नाम ए बी सी है तो इसका हम लोग दूसरा नाम रखेंगे। मान लीजिए हमने इसको पी क्यू इसका नाम लिखा। ये जो आधार इसका होगा ये 6 सेमी का हम लोगों को खींचना है। अब देखिए इसके समरूप जब खींचना है तो अब ध्यान देंगे यहां से क्या करना है, समरूप कैसे खींचेंगे, ध्यान दीजिएगा। समरूप खींचने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए इस पहले वाले त्रिभुज में कोई भी दूरी प्रकार में लेके और ऐसे एक चाप लगाएंगे। अब देखिए इसी दूरी से हम लोग इस P पर रख के एक चाप ऐसे लगा लेंगे। जो दूरी से हमने यहाँ चाप लगाया पहले त्रिभुज में, इसी दूरी से हमको यहाँ भी ये चाप लगाना है, ये ध्यान देंगे। और फिर देखिए क्या करेंगे, अब ये दूरी हम लोग नाप लेंगे। देखिए ये जो दूरी है, इस चाप का जो दूरी है, देखिए इतना दूरी हो रहा है, तो यही दूरी से हम लोग अब यहाँ रख के इसको काट देंगे। अब देखिए क्या करना है, हमने सबसे पहले क्या किया, चाप कोई भी प्रकार में दूरी लेके एक चाप यहाँ लगाया। अब इसी दूरी से हमने क्या किया, यहाँ से एक चाप लगाया ऐसे उसी दूरी से जिसे पहले त्रिभुज में लगाया। और फिर हमने ये चाप को नाप लिया प्रकार से और उसी से हमने यहाँ रख के इसको काट लिया। इसका मतलब क्या हुआ, इस कोण के बराबर अब यहाँ कोण बनेगा। अब ये जहाँ कटा इसको P से मिलाते हुए हम लोग ये स्केल की सहायता से आगे बढ़ाएंगे, ये जहां तक चाहेंगे बढ़ा सकते हैं। अब देखिए हमने इस कोण के, देखिए समरूप त्रिभुज कैसे खींचेंगे, क्या होता है हमने बताया था समरूप त्रिभुज में संगत कोण बराबर होते हैं। दो त्रिभुज में दो कंडीशन हमने बताया था, या तो संगत कोण बराबर होने चाहिए या तो भुजाएं समान अनुपात में होनी चाहिए। तो इसमें तो भुजा दिया नहीं है, एक ही केवल भुजा दिया हुआ है। तो क्या करेंगे हम लोग, कोण, हम लोग संगत कोण को बराबर बनाएंगे। तो ये कोण के बराबर हमने यहाँ कोण बनाते हुए एक रेखा खींचा। अब क्या करेंगे, इस कोण के बराबर हम लोग यहाँ बनाएंगे। जब दो कोण बराबर बनाएंगे तो तीसरा अपने से बराबर होगा ही। अब देखिए हम लोग कोई भी दूरी लेके यहाँ बी पर रख के एक चाप ऐसे लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा कोई भी दूरी लेके। अब जिस दूरी से यहाँ वाले कोण पर लगाएंगे उसी दूरी से इस क्यू पर रख के ऐसे एक चाप लगाएंगे, बस यही ध्यान देना है।
और ये चाप का दूरी हम लोग नाप लेंगे। ये जो दूरी है दोनों चाप का, यही दूरी हम लोग प्रकार में लेंगे। देखिए, और उसी दूरी से अब इस चाप को यहाँ पर हम लोग रख के ऐसे काट देंगे। ध्यान दीजिएगा, देखिए हमने क्या किया, कोई भी दूरी लेके प्रकार में एक चाप हमने लगाया और उसी दूरी से इस क्यू पर रख के हमने उसी दूरी से चाप लगाया इस वाले त्रिभुज में। फिर क्या किया हमने, इस चाप को नाप लिया प्रकार से और उसी से यहाँ पर हमने इस चाप को काटा और ये चाप जहाँ कट रहा उसी को क्यू से इस क्यू से मिलाते हुए आगे तक स्केल की सहायता से बढ़ाएंगे। जहां पर जाके ये भुजा मिलेगा इस वाले पर, इसी का नाम मान लीजिए पी क्यू हो गया, तो हम लोग आर लिख लेंगे। अब यही जो त्रिभुज है देखिए, इस त्रिभुज के समरूप होगा और इसका आधार छह सेमी का कहा था तो आधार छह सेमी का हो गया। यहाँ का कोण भी इसके बराबर हो जाएगा, तो ये दोनों त्रिभुज समरूप होगा। अब इसमें सबसे जरूरी होता है रचना में हमने लिखना बताया था आप लोगों को, तो वही लिखेंगे। सबसे पहले लिखेंगे ज्ञात है। अब ज्ञात है में पहले जो क्वेश्चन में दिया है देखिए, एक त्रिभुज ए बी सी की भुजा में चार चार पांच का अनुपात है, तो यही लिखेंगे। त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं का अनुपात चार संबंधे चार संबंधे पांच है। ज्ञात है में लिख लिए, रचना करनी है में लिखेंगे। अब देखिए रचना क्या करनी है, त्रिभुज ए बी सी के समरूप त्रिभुज पी क्यू आर बनाना है, तो लिखेंगे रचना करनी है मैं त्रिभुज ए बी सी के समरूप त्रिभुज पी क्यू आर की, जिसका आधार छह सेमी हो। हमको किसकी रचना करनी है, एक त्रिभुज ए बी सी के समरूप त्रिभुज पी क्यू आर की, कोई भी त्रिभुज हो सकता है जिसका आधार छह सेमी हो। त्रिभुज ए बी सी के समरूप ऐसे लिखिएगा आप लोग, समरूप त्रिभुज की नाम आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं।
समरूप त्रिभुज की जिसका आधार 6 सेमी हो। तो हमने ये देखिए लिख लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट हो गया रचना का चरण। इसमें जैसे बनाते हैं वैसे नंबर डाल के लिखा जाता है। तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे कि सर्वप्रथम दिए गए नाप से एक त्रिभुज ए बी सी बनाया। पहले नंबर में हम बोल रहे हैं, ऐसे आप लोग रचना लिख लेंगे। पहले नंबर में लिखेंगे सर्वप्रथम दिए गए नाप से या दिए गए अनुपात से एक त्रिभुज ए बी सी बनाया। अब देखिए जो हमको रचना करना है इसका पूरा थोड़ा डिटेल में लिखेंगे। ये तो हमने बना लिया ऐसे। अब दूसरे नंबर पर क्या लिखेंगे, एक रेखा पी क्यू छह सेमी का खींचा। उसके बाद फिर लिखेंगे ए से प्रकार द्वारा त्रिभुज ए बी सी में, थर्ड वाले नंबर में क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी में प्रकार में कोई दूरी लेकर कोण ए के बराबर, या ऐसे शॉर्ट में इसको लिख लेंगे। अगले नंबर में ये लिखेंगे कि कोण ए के बराबर कोण पी, पी क्यू में कोण पी पर कोण ए के बराबर कोण बनाया। फिर अगले नंबर में लिखेंगे क्यू पर कोण बी के बराबर एक कोण बनाया। पी से इस कोणों, कोण को बना, आगे बढ़ाते बढ़ाया, इन रेखाओं को जो कोण बना रहे हैं इनको आगे बढ़ाया, जो एक दूसरे पर को आर पर काट रहे हैं। अगले नंबर में फिर ये लिखेंगे कि यही त्रिभुज पी क्यू आर त्रिभुज ए बी सी के समरूप का त्रिभुज है तथा जिसका आधार 6 सेमी है। इतना लिख लेंगे आप लोग तो पूरा रचना कंप्लीट हुआ। तो अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम लोग ये सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिया हुआ है, यदि किसी त्रिभुज एबीसी की भुजाओं में 3, 4, 5 का अनुपात हो तो उनके समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका आधार 7 सेमी हो। सेम पहले वाले क्वेश्चन की तरह है। तो पहले हम लोग एक त्रिभुज एबीसी 3 और 4 और 5 सेमी भुजा वाला बनाएंगे। तो क्या करेंगे, स्केल में पहले कोई भी बना सकते हैं। पहले मान लीजिए 3 दिया तो हम लोग 3 सेमी का एक खींच लेंगे एक रेखाखंड, ये नाप के खींचेंगे। ए बी मान लीजिए हमने खींच लिया, तीन सेमी का। अब देखिए जब तीन का हमने बनाया तो यहाँ से चार बना लेंगे, यहाँ से पाँच, तीन चार पाँच ऐसे बनाएंगे। तो अब हम लोग क्या करेंगे, प्रकार में पहला वाला स्केल से नाप के बनाना, उसके बाद के जो दो भुजा उसको प्रकार से बनाना है। तो चार सेमी का अब दूरी इस प्रकार में लेंगे और बी पर रख के और ऐसे एक चाप लगा लेंगे। बी पर रख के चार सेमी का दूरी लेके चाप, फिर अब स्केल ये प्रकार में पाँच सेमी, अब पाँच दिया तो पाँच सेमी का दूरी लेंगे और ए पर रख के इस वाले चाप को काट देंगे। जहां ये एक दूसरे को काटेंगे उसी का नाम सी होगा और उसी को स्केल से ए और बी से मिला लेंगे। तो देखिए ये हमारा त्रिभुज तीन सेमी, यहाँ चार सेमी और यहाँ पाँच सेमी का बन गया। अब देखिए ये तीन चार और पाँच के अनुपात वाला त्रिभुज एबीसी बन गया। अब हमको क्या करना है, इसी के समरूप एक त्रिभुज बनाना है जिसका आधार सात सेमी हो। तो अब हम लोग क्या करेंगे, स्केल से सात सेमी का एक रेखा खींच लेंगे। इसका नाम मान लीजिए हमने लिख लिया इस रेखाखंड का पी क्यू। ये कितने सेमी का होगा यही ध्यान देना है, ये सात सेमी का होगा। आधार का मतलब होता है नीचे वाली भुजा, तो इसी को आधार कहते हैं। तो ये सात सेमी का हमने जब खींच लिया, अब इसके समरूप जब बनाना है तो समरूप के लिए देखिए क्या करते हैं, प्रकार में कोई दूरी लेंगे और पहले वाले त्रिभुज में मान लीजिए ए पर हमने रखा और कोई भी दूरी लेके ऐसे एक चाप लगा लेंगे। ये कोई भी दूरी लेकर लगा सकते हैं। अब ध्यान ये देना है कि जो दूरी से यहाँ लगाएंगे इसी दूरी से, इसको घटाना बढ़ाना नहीं है। अब पी पर रख के एक चाप ऐसे लगाएंगे। अब देखिए अब ये जो चाप हमने लगाया है इसका दूरी प्रकार से ही नाप लेंगे, छोटा बड़ा करके। देखिए ये वाला जो दूरी है इसको नाप लेंगे और इसी दूरी से अब यहाँ रख के इस चाप को काट लेंगे। तो देखिए इस कोण के बराबर हमने यहाँ कोण बनाया है। अब जहाँ कट रहा उसको स्केल की सहायता से पी से मिलाते हुए ये आगे तक बढ़ा लेंगे जहां तक चाहेंगे। इसी तरह से इस कोण के बराबर यहाँ कोण बनाएंगे तो प्रकार में कोई भी दूरी लेंगे और बी पर रख के एक चाप ऐसे लगा लेंगे।
और देखिए इसी दूरी से घटाना बढ़ाना नहीं है, आप क्यू पर रख के ऐसे एक चाप लगा लेंगे। अब क्या करेंगे, इन चापों को नाप लेंगे छोटा बड़ा करके। देखिए ये प्रकार में ऐसे ये वाला दूरी नाप लेंगे और इसी दूरी से यहाँ रख के इस चाप को काटेंगे। चाप जहाँ कटेगा उसी को क्यू से मिलाते हुए और ये आगे तक स्केल की सहायता से सीधा मिलाएंगे। जहाँ ये दोनों एक दूसरे को काटेंगे, इसको आगे दोनों को बढ़ा के काट लेंगे। उसका नाम मान लीजिए हमने आर लिख दिया। तो यही त्रिभुज देखिए, इस त्रिभुज का समरूप हो गया और इसका आधार भी 7 सेमी हो गया। वही कहा है कि उसके समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका आधार 7 सेमी हो। तो देखिए आधार 7 सेमी है। अब देखिए हम लोगों को यहाँ लिखना होता है, तो सबसे पहले लिखेंगे ज्ञात है। ज्ञात है में वही लिखेंगे, त्रिभुज एबीसी की भुजा में इतने का अनुपात है दिया, तो लिखेंगे त्रिभुज एबीसी के भुजाओं में 3, 4 और 5 का अनुपात ये दे दिया है। रचना करनी है, जो हमको बनाना होता है उसको इसमें लिखते हैं। तो इसमें देखिए हमको क्या करना है, इस एबीसी के समरूप त्रिभुज बनाना है और उसका आधार 7 सेमी हो, तो वही लिखेंगे त्रिभुज एबीसी के समरूप त्रिभुज की जिसका आधार 7 सेमी हो, इसी की रचना करनी है। रचना करनी है यहाँ लिख दिया है, तो पूरा हम लोग नहीं लिखेंगे तब भी सही है। अब हम लोगों को रचना के चरण लिखना है, इसमें नंबर डाल के लिखते हैं। सबसे पहले वाले में देखिए क्या लिखेंगे, लिखेंगे सर्वप्रथम 3 संबंधे 4 संबंधे 5 के अनुपात का एक त्रिभुज एबीसी बनाया, इतना लिख लेंगे। दूसरे नंबर पर क्या लिखेंगे, एक सात सेमी का रेखाखंड पी क्यू खींचा। फिर अगले नंबर में क्या लिखेंगे, पी क्यू रेखा के पी पर त्रिभुज एबीसी के कोण ए के बराबर कोण बनाया पी पर। फिर देखिए पी क्यू रेखा के क्यू पर त्रिभुज एबीसी के कोण बी के बराबर कोण बनाया। अब क्या करेंगे, पी से ए के बराबर कोण बनाते हुए रेखाखंड को आगे बढ़ाया तथा बी से, क्यू से बी कोण के बराबर कोण बनाते हुए एक रेखाखंड को आगे बढ़ाया। दोनों रेखाखंड एक दूसरे को आर पर काट रहे हैं। अतः त्रिभुज पी क्यू आर, सब नंबर डाल के लिखते रहेंगे। त्रिभुज पी क्यू आर त्रिभुज ए बी सी के समरूप है तथा जिसकी भुजा, जिसका आधार सात सेमी का है। ऐसे आप लोग लिख लेंगे नंबर डाल के, जितना चाहेंगे उतना तक जैसे बनाया है शॉर्ट में ऐसे लिख लेंगे, पूरा चाप लगाया चाप लगाया नहीं लिखेंगे तब भी सही होगा। बस इतना लिखेंगे कि कोण ए के बराबर पी पर कोण बनाया तथा कोण बी के बराबर कोण क्यू पर कोण बनाया तथा इन रेखाओं को आगे बढ़ाया जो आर पर काटते हैं, सब नंबर डाल के लिखेंगे। यही त्रिभुज पी क्यू आर त्रिभुज ए बी सी के समरूप है तथा इसकी का आधार सात सेमी का है। तो अब हम लोग थर्ड और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस 5j का। आप लोगों के बुक में 5k भी हो सकता है। तो ये आज चैप्टर ये पूरा कंप्लीट होगा। इसके बाद चैप्टर 6 आप लोग देखेंगे। यदि किसी त्रिभुज एबीसी की भुजाओं में दो चार पाँच का अनुपात हो तो उनके समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसका आधार तीन सेमी हो। सेम उसी तरह का क्वेश्चन ये भी दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग दो चार और पाँच के अनुपात वाला त्रिभुज बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, दो सेमी का एक रेखाखंड ए बी मान लीजिए खींच लेंगे। अब चार दिया तो बी से प्रकार से ही बनाना, ध्यान दीजिएगा, प्रकार को रखेंगे और चार सेमी का दूरी लेके ऐसे हम लोग एक चाप लगा देंगे। फिर देखिए अब पाँच का बनाना, ए से हम लोग पाँच सेमी का दूरी लेके चाप लगाएंगे, जहां कटेगा उसका नाम सी लिखेंगे और उसी को ए और बी से मिला देंगे। तो ये दो हो गया, ये चार सेमी का हो गया और ये पाँच सेमी का हो गया।
अब क्या करेंगे, हमको इसी के समरूप बनाना है जिसका आधार तीन सेमी हो, तो बस यही करेंगे, यहाँ स्केल से तीन सेमी का एक रेखा खींच लेंगे। मान लीजिए हमने पी क्यू खींच लिया, कितने का आधार का है उस त्रिभुज का तीन सेमी हो, तो हम लोग तीन सेमी खींच लेंगे। और जैसे हमने पहले बनाया बताया इस कोण के बराबर यहाँ कोण बनाना है, तो क्या करेंगे, कोई भी दूरी लेके प्रकार में यहाँ एक चाप लगाएंगे ऐसे, और इसी दूरी से P पर रख के एक चाप ऐसे लगा लेंगे। फिर देखिए अब इस दूरी को नापेंगे, यही ध्यान देना, ये जो चाप है, ये चाप वाला जो दूरी है ये और ये यहाँ तक वाला जो दूरी है, यही दूरी लेके यहाँ से रख के एक ऐसे चाप लगाएंगे और जो काट देगा वही P से मिलाते हुए आगे तक स्केल की सहायता से बढ़ा लेंगे। फिर देखिए इस कोण के बराबर यहाँ कोण बनाना तो क्या करेंगे, प्रकार में कोई दूरी लेंगे और यहाँ रख के ऐसे चाप लगाएंगे और इसी दूरी से अब Q से Q पर रख के ऐसे एक चाप लगाएंगे और इस चाप को भी नाप लेंगे, प्रकार से ही नाप लेंगे और उसी से यहाँ जहाँ कटा हुआ है देखिए यहाँ पर रख के और यहाँ काटेंगे, जहाँ कटेगा उसी को इस Q से मिलाते हुए स्केल से ही और आगे तक बढ़ा लेंगे। जहाँ इसको ही बढ़ाएंगे, जहाँ एक दूसरे को काट लेंगे वही नाम हम लोग कुछ लिख लेंगे, आर मान लीजिए हमने लिखा, तो यही इस त्रिभुज के समरूप त्रिभुज हो गया और उसका आधार भी तीन सेमी का हो गया। लिखना कैसे है, ज्ञात है मैं वही लिखेंगे, त्रिभुज एबीसी की भुजाओं में अनुपात दो चार पाँच है, यही दिया हुआ है। रचना क्या करनी है हमको, रचना करनी है कि त्रिभुज एबीसी के समरूप त्रिभुज बनाना है, तो लिखेंगे त्रिभुज एबीसी के समरूप त्रिभुज की जिसकी या जिसका आधार तीन सेमी हो। अब रचना के चरण में इसको नंबर डाल के लिखते जाएंगे। मान लीजिए पहले नंबर में क्या लिखेंगे, दिए गए अनुपात दो चार पाँच का एक त्रिभुज एबीसी बनाया, इसको हम लिख दे रहे हैं, ऐसे आप लोग लिख लेंगे। दिए गए अनुपात दो चार पाँच से एक त्रिभुज ए बी सी बनाया। अगले नंबर में लिख लेंगे, एक दूसरा रेखाखंड पी क्यू बराबर तीन सेमी का खींचा। एक रेखाखंड हमने क्या किया, दूसरा रेखाखंड पी क्यू तीन सेमी का खींचा है। फिर अगले नंबर में क्या लिख लेंगे, रेखाखंड पी क्यू के, रेखाखंड पी क्यू के बिंदु पी पर, पी पर त्रिभुज ए बी सी के कोण ए के बराबर कोण बनाते हुए एक रेखाखंड खींचा। ये हमने लिख लिया। देखिए रेखाखंड पी क्यू के बिंदु पी पर त्रिभुज ए बी सी के कोण ए के बराबर कोण बनाते हुए यहाँ हमने एक रेखाखंड खींचा। फिर अगले नंबर में लिखेंगे, इसी तरह फिर से लिख लेंगे रेखाखंड, रेखाखंड पी क्यू के बिंदु, इस बार पी पर हमने लिखा, उस बार क्यू पर लिखेंगे। क्यू पर त्रिभुज ए बी सी के कोण, अब कोण बी के बराबर हमने बनाया तो कोण बी के बराबर कोण बनाते हुए एक रेखाखंड खींचा। आगे और लिखेंगे जो पहले रेखाखंड को आर पर काटता है। ये हमने लिख दिया, क्यू से खींचा जो पहले वाले रेखाखंड को आर पर काटता है। अगले नंबर में लिख लेंगे, अतः यही त्रिभुज पी क्यू आर दिए हुए त्रिभुज ए बी सी के समरूप है तथा इसका आधार तीन सेमी है। बस हो गया। तो ऐसे रचना लिखना है, ऐसे ही पहले और दूसरे में भी रचना आप लोग लिखेंगे जैसे हमने बोला है, इसी तरह हमने यहाँ लिख भी दिया है। तो आज ये चैप्टर फाइव पूरा आप लोगों का कंप्लीट हुआ। अगर चैप्टर फाइव के दक्षता अभ्यास में आप लोगों को कुछ पूछना होगा तो कमेंट में क्वेश्चन नंबर आप लोग दक्षता का लिख के सेंड करेंगे तो हम अगले पार्ट में कल ये पूरा दक्षता बता देंगे। उसके बाद चैप्टर सिक्स शुरू हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही।